चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा if A comma B comma C are real and A square plus B square plus में सी स्क्वायर is equal to में टू ब्रैकेट के अंदर A minus B minus C bracket close minus का three then the value of two A minus का थ्री बी प्लस का फोर सी इज़ यानी एग्जामिनर ने क्या इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं, एक तो डिटेल से और एक आप एज्यूमिंग वैल्यू से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे ज़रा देखिए, आप यहाँ पर ए बी सी की कोई वैल्यू रख लीजिए और ऐसी वैल्यू रखिए जो यहाँ पर रखने पर और यहाँ पर रखने पर दोनों में ये जो वैल्यू है वो बराबर हो जाए। तो देखिए, अगर मैं यहाँ पर ए की वैल्यू वन रखूँ तो वन का स्क्वायर वन होगा, प्लस में बी की वैल्यू अगर मैं माइनस वन रखूँ तो माइनस वन का स्क्वायर करूँगा तो मेरे पास वन होगा, प्लस में सी की वैल्यू भी मैं माइनस वन रखूँ तो ये मेरे पास क्या होगा आपका स्क्वायर करने पे ये भी मेरे पास वन हो जाएगा, यानी वन प्लस का वन प्लस का वन, यानी कि इनकी वैल्यू जो हो जाएगी का सम जो हो जाएगा वो थ्री हो जाएगा, यानी लेफ्ट हैंड साइड बाएं पक्ष की वैल्यू का सम तो मेरे पास कितना हो गया आपका थ्री। अब यहाँ देखते हैं तो टू इंटू में वन ये हो जाएगा आपका माइनस और माइनस का one minus minus one close और थ्री, बी की वैल्यू माइनस वन थी तो यहाँ रख दिया, सी की वैल्यू माइनस वन थी तो ये रख दिया, इसको सॉल्व करेंगे तो टू वन प्लस का वन प्लस का वन और माइनस का थ्री, तो ये अगर तीन दूनी छः माइनस का तीन तो ये बराबर आ जाएगा आपका तीन, यानी लेफ्ट हैंड साइड बराबर आ रही है राइट हैंड साइड के। इसका मतलब है कि ए की वैल्यू मेरे पास वन होगी, बी की वैल्यू माइनस वन होगी और सी की वैल्यू क्या होगी मेरे पास में माइनस वन होगी। तो यहाँ पर रखेंगे तो ए की वैल्यू वन रखेंगे तो ये टू आ जाएगा, बी की वैल्यू माइनस वन रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा प्लस का आपका कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, क्योंकि माइनस वन रखेंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस हो जाएगा, और सी की वैल्यू माइनस वन रखेंगे तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा माइनस का फोर हो जाएगा। तो पाँच में से चार जाएंगे तो एक बचेगा, यानी कि ऑप्शन सी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। अगर आप इसे इस तरह से नहीं करना चाहते हैं कि बहुत बार ऐसा होता है कि वैल्यूज़ नहीं मिलती, तो आप इसे किस तरह से सोल्व कर सकते हैं, इस तरह से देखिए, यहाँ देखिए मैंने देखा ए का स्क्वायर प्लस में ये बी का स्क्वायर प्लस में सी का स्क्वायर, इसको इधर भेजूंगा तो माइनस का ये टू ए हो जाएगा, प्लस का टू बी हो जाएगा, प्लस का टू सी हो जाएगा, और ये थ्री जो होता है ये वन प्लस का वन प्लस का वन is equal to में जीरो इसके बराबर आ जाएगा। सबको इधर भेजेंगे तो अब जरा देखिए यहाँ पर ए का स्क्वायर, ए का स्क्वायर और इसको मान लेता हूँ इसके ऊपर स्क्वायर, तो ये बी का स्क्वायर और ये माइनस टू ए बी, तो मैं इसे लिखता हूँ ए माइनस का वन का होल स्क्वायर प्लस में सेम ये बी का स्क्वायर है, ये बी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो मैं इसे लिखता हूँ आपका बी प्लस का वन का होल स्क्वायर सेम ऐसी। अब सी को सी से कंपेयर करेंगे तो ये हो जाएगा सी प्लस का वन का होल स्क्वायर इक्वल टू में जीरो, तो जब जीरो के बराबर कंपेयर करेंगे तो ए इक्वल टू में हो जाएगा आपका वन, बी इक्वल टू में हो जाएगा आपका minus one, C equal to में हो जाएगा माइनस वन। तो आप इस क्वेश्चन को इस तरह से भी सोल्व कर सकते हैं। अब आपको ए बी सी की वैल्यू मिल गई, यहाँ रखेंगे तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।